नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं। और अभी दोपहर का टाइम हो रहा है और काम धाम हो गया मेरा सारा ख़त्म और बच्चे गए हैं स्कूल में और मम्मी बरसी काटने, पापा जी गए हैं छोलने। तो सब लगे हैं अपनी अपनी ड्यूटी पे और मैं अपनी ड्यूटी पे लगी हूँ, अपने काम में लगी हूँ और दिखाती हूँ मैंने क्या क्या कर लिया है। और जी सबसे पहले तो आप टाइम देखिए, अभी हो रहे हैं ग्यारह चालीस हो रहे हैं और काम धाम हो गया सारा ख़त्म और मौसम ठीक है अब, अच्छा खासा मौसम है। और आज इनको नहलाया है मैंने, गाय माता को हवा चल रही है तो उसको नहीं नहलाया, छुटको रानी को, क्योंकि उसको बाहर बंधा हुआ तो छोटी है, ठंड वंड लग जाए तो मुसीबत हो जाएगी। और इधर अनाज धो के रखा हुआ और आज चूल्हा चलाऊंगी। और देखो यहाँ पे देखो किसी चीज़ का एक फ़ायदा होता है, एक नुकसान होता है। जब यहाँ पे था हमारा चूल्हा तो सर्दियों में अच्छा था, क्योंकि सर्दियों में धूप आती थी, यहाँ पे अच्छा लगता था। और अब वहाँ पे है तो वहाँ पे छाँव आती है, वहाँ पे गर्मियों के लिए अच्छा है। गर्मियों में किसी भी टाइम चूल्हा चला लो, धूप नहीं लगेगी। देखो छाँव आ गई है वहाँ पे। और खाने में बनाऊँगी मैं कढ़ी चावल। मम्मी ने बोला था कि कढ़ी काफ़ी दिन हो गए बनाए हुए, कल बोला था मम्मी ने, तो मैंने सुबह ही सुबह दम जमा दी थी दही, और अभी तो मैं देखूँगी जमी कि नहीं। तो जी चलो शुरू करते हैं। अभी मम्मी बरसी लेने गई है, तब तक फटाफट कर लेते हैं तैयारी।
और जी बस चला लिया है मैंने चूल्हा और दही देखो जम गई है, अच्छी जमी हुई है। सुबह ही ऐसे पौने सात बजे करीब जमाई थी और जम गई है अच्छी खासी। उस बीच में मैंने छेड़ा भी नहीं इसको, मैं कहा देखते हैं बाद में जब बनाने को टाइम आएगा तभी इसको देखूँगी। वैसे तो मम्मी तड़का तैयार कर देती है, पर मुझे लग नहीं रहा था। अधिकतर होता ऐसा है जब हमको ज़रूरत होती है किसी चीज़ की, वो होता नहीं। तो फटाफट मैंने तड़का वड़का तैयार किया और बस बैठ गई। तो मम्मी का मन था कि कढ़ी काफ़ी दिन हो गए बनाए हुए और एक रायता को बोल रही थी, और गर्मियों में तो ये रायता होता है, मम्मी बोल रही थी रायता बहुत अच्छा लगता है मुझे, दही वाला रायता। तो जी आज तो ये कढ़ी वाली फरमाइश पूरी कर दी मम्मी की। तो सबकी वो होती है चॉइस, मायने रखती है। उधर देखो मम्मी के पैर दिखाई दे रहे हैं, मम्मी आ गई थी, धूप में बैठी है इधर। और इस वाली खाट पे और पड़ा है अनाज, तो लग गया है मेरा तड़का कढ़ी में। और देखो कढ़ी मतलब जो है ये मतलब अच्छे से भर दी है मैंने पानी वानी डाल के। और जब तक कढ़ी अच्छे से पके ना तो टेस्ट नहीं, तो कम से कम घंटों तो पकनी चाहिए। तो इधर बस मैं उठ गई थी, मैं और काम करने लगी थी, तो मम्मी बैठ गई है उधर, क्योंकि बार बार जब तक इसमें ये खद्दा ना लगे तो तब तक उबाल आता रहता है। तो मम्मी बैठ गई है। और जी बस उसमें वो लग गया था, खद्दा लग गया था, उस पर प्लेट वलेट ढक के हम आ गए हैं ऊपर। तो मम्मी बोल रही थी जो ये हमने गुस्से बताया था मैंने आपको, फटाफट फटाफट डाल ले थे रात में, अब इनको फटाफट निकालना है। मम्मी बोल रही थी कि थोड़ी धूप सी लग जाए इन पे और हवा देख लो, हवा तो अच्छी खासी चल रही है इसमें तो <laughs> इतनी हवा में तो इंसान सूख जाए तो गुस्से तो क्यों नहीं सूखेंगे। और कपड़े देख लो, डालते हैं तो सारे नीचे ही मिलते हैं। तो जी बस मैं इधर ढो रही हूँ गुस्से और मम्मी दो दो के मतलब जोड़े बना के उनको खड़ी कर रही है। ऐसे तो लगा भी देते, ऐसे बलाई सी लगा देते हैं, पर मम्मी बोल रही थी कि उससे इतने अच्छे से सूखेंगे नहीं, दो दो खड़े करेंगे तो जल्दी सूख जाएँगे और फिर इनको लगा देंगे यहाँ पे। तो जी बस गाँव में तो काम ये नहीं है कि काम ख़त्म होता है, तो एक के बाद एक के बाद काम ख़त्म सॉरी शुरू होता ही रहता है। एक काम ख़त्म करके हटो तो दूसरा शुरू हो जाता है। तो जी कढ़ी पक गई थी और देखो कढ़ाई भरी हुई थी। अभी हमारा ये भिगोना है छोटा सा जिसमें मैंने कढ़ी घोली थी, तो ये भर गया है पूरा और इसको रिता दिया है मैंने और उधर रख दिए हैं चावल। तो जी कढ़ी चावल सब बन गए थे और आरू भी आ गई थी और हम बैठ गए हैं खाने के लिए। आज तो सबसे पहले हो गया काम, पापा जी भी नहीं आए अभी तक, आयु भी नहीं आया, तो कढ़ी <laughs> कढ़ी को देख के मुंह में पानी आए जा रहा था। मैं कहा चलो टेस्ट कर ही लेते हैं। तो देखो मम्मी खा रही है इधर हाथ से चस्के ले ले के, उंगलियां चाट चाट के। वैसे हाथ से खाने में बहुत अच्छा लगता है, टेस्ट ही बढ़ जाता है। आरू भी खाती है हाथ से और मैं भी कभी कभार खा लेती हूँ, पता है हाथ से खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो जी ये है आरू, आलू, इसको आलू पसंद है तो आलू आलू निकाल के सारे अपनी साइड कर रही है। और जी बस अभी पापा जी अभी तक भी नहीं आए और ये जो कपड़े थे जो सूख गए थे वो मैं लेके आ गई हूँ नीचे और मम्मी को चेक करा रही हूँ कि अनाज सूख गया क्या, एक दाना चाप के देख रही है मम्मी। तो मम्मी बोल रही अभी नहीं सूखा, कल की ओर आँच लगेगी या जिस दिन हमें पिसवाना होगा एक दिन उस दिन सुखा देंगे, क्योंकि अब ये तो है नहीं कि सर्दियाँ आ गई धूप नहीं निकलेगी, अब तो डेली धूप निकलेगी बढ़िया कड़ाके की। गर्मियाँ शुरू होने वाली हैं, होने वाली है क्या हो ही गई हैं, धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट हो रहा है मौसम में। और उधर वो पतीले में पानी रख दिया था पापा जी के हाथ पैर धोने के लिए, तो डेली तो नहाते नहीं है खैर क्योंकि लेट हो जाते हैं, तो एक दिन छोड़ के तब नहाते हैं पापा जी। कल नहाए थे तो आज हाथ पैर धोएंगे, तो इस वजह से रखा है वो वहाँ पे। और आग भी बुझ गई है क्योंकि खाना वाना बन गया था तो फिर उसमें ज़्यादा ही गोसे वोसे भी नहीं लगाए क्योंकि हाथ पैर धोने के लिए कम ही पानी चाहिए होता है। और इधर मेरी और मम्मी की चल रही है बातें, मम्मी बता रही है मुझे कुछ और कपड़ों की तय करके इधर ये कट्टा पकड़ रही है मम्मी और वो हमारी चुइया रानी है वो परेशान हो रही है क्योंकि अब घास का भी टाइम हो गया है और घास के टाइम पे ये बोलने लगती है, मैं मैं करने लगती है। तो जी बस ये पल्ली है जो ये मैंने सिल ली थी दो तीन कट्टे जॉइंट करके, और थोड़ा बहुत अनाज के दाने गिर जाते हैं तो मम्मी वो चूने लगी है दाने, एक एक दाना की।